प्यारे बच्चो आज का जो मेरा वीडियो है वो permutation और combination पर बेस्ट है permutation और combination के concept को समझने के लिए हमें कुछ principles को जानना जरूरी है तो permutation और combination के concept पर आने से पहले हम लोग पहले कुछ principles को समझाएंगे उसके बाद इनसके concept को हम लोग देखेंगे ये एक बहुत ही important topic है जिसमें हर तरह के competitive exam में questions पूछे जाते हैं और हर तरह के board exam, jack board हो या cvc board हो या कोई भी board हो हर एक board में questions पूछे जाते हैं और ये जो आपका topic है वो बहुत ही complicated topic है फिर भी इसको मैं अपने तरफ से प्रयास करूँगा इसको simplify करके आपको आसान से आसान भासा में समझा सको है ओके बच्चों तो हम लोग अस्टार्ट करते हैं पहले इस topic को समझने के लिए कि law of या principle of multiplication क्या है, fundamental principle of counting क्या है fundamental principle of counting को जब आप समझ जाएंगे तब हम लोग permutation and combination के concept को start करेंगे तो ओकी chapter 7 permutation and combination है इसको जानना है हमको fundamental principle of counting जिसका के दूसरा नाम है multiplication principle इसको जानना है और दूसरा है addition principle इसके basic concept में आपको ध्यान रखना है कि multiplication principle कहा यूज होगा जहां भी इंग्रिस का and, and का जो case आएगा तो आप multiplication principle को यूज करेंगे and जिसको की हिंदी में हम लोग और गोते हैं और addition principle कहां यूज होगा, addition principle इंग्रिस का जहां भी और जिसको की हिंदी में हम लोग अच्वा गोते हैं तो और का जितने भी cases जाएंगे, वहाँ पर हम लोग addition principle को यूज करेंगे यह बहुत ही basic concept है, problem आपको बहुत ही घुमा फिरा कर बताया जाएगा लेकि उसके अंदर के concept में यही है कि जितना भी and का case आए तो उसको आप multiplication principle से बनाएगे और और का case आएगा तो addition principle से बनाएगे, अब यह समाझना है कि and and or का है क्या case इसको समाझने के लिए पहँद लोग को देखते हैं यदि हमारे पास कोई work W है तो W को complete करने का हमारे पास तरीका है कि काम को हम लोग छोटे छोटे segment में बाढ़ दे W1, W2, W3 सिग्मेंट वोगा इस तरह से और भी सिग्मेंट हो से और W1 काम को करने का तरीका है हमारे पास M W2 काम को करने का तरीका है हमारे पास N W3 काम को करने का तरीका है हमारे पास P और हमारे काम W कब कम्प्लीट हो? जब W1 भी complete हो जाए and W2 भी complete हो and W3 भी complete और थार एक के बार दुसरा फॉलो हो दुसरा के बार तिसरा फॉलो हो और तीनों नेसेसरी हो यह जितने भी सिग्मेंटे सभी के सभी सिग्मेंट नेसेसरी हो जब सभी सिग्मेंट्स कम्बाइड हो तब जाके काम W complete हो तो वैसे केस न टोटल नमबर अफ डिस्टिंट वेस in which work W is completed is equal to हो जागा M into N into P इसी को हम लोग बोलते हैं multiplication principle इप ए वर्क W is distributed in W1, W2, W3 and so on यहीं काम W को W1, W2, W3 में distribute कर दिये, break कर दिये number of ways to complete these और इन W1, W2, W3 को करने का complete करने का जो number of ways है वो M, N, P and so on इस तरह के हैं कि W1 काम करने का M तरीका है, W2 काम करने का M तरीका है, W3 काम करने का P तरीका है and so on अगर और भी पार्ट है तो उसके लिए अलगल number of ways है तो अब पुछा जाए कि पूरा काम complete करने के लिए W, to complete work W, work W को complete करने के लिए W1, W2, W1 and W1 भी चाहिए and W2 and W3, हर एक पार्ट होना जरूरी है and अगर और भी पार्ट है तो और भी पार्ट, R compulsory वो सारे की सारे compulsory है या followed, एक के बाद दूसरा, दूसरा के बाद तिसरा followed के जहें तब जाके काम W complete हो, to complete work W, W1, W2 and W3 are compulsory या followed, then total number of different ways to complete work W is work W को complete करने का total number of ways कितना हो जागा, M into N into P into अगर और भी है, और भी work को यह दिवाइट किया गया है तो उनके number of ways, इनको multiply करने के, M into N into P into and so on ओके, तो यह हो गया हमारा law of multiplication या principle of multiplication दूसरा है, addition principle, addition principle में काम W है, इसको भी complete करने का, या तो W1 पार्ट में complete हो और W2 पार में complete हो और W3 पार्ट में complete हो, W1 को करने का M method हो, W2 को करने का N method हो, W3 को करने का P method हो and so on, if a work W is done either by W1 or W2 or W3 and so on, यदि कोई work W, W1 के द्वारा हो जाए या W2 के द्वारा हो जाए या W3 के द्वारा हो जाए number of ways to complete these are, W1 को complete करने का number of ways N हो, W2 को complete करने का N हो, W3 को करने का P हो and so on, इसी करह से हो, hence total number of different ways to complete work W, इस case में total number of ways to different ways हो, work W को complete करने का जहां की काम या तो either or का के से, यहां पर हम लोग लिखे हैं और either or, W1 से भी काम हो जाए और अथवा W2 से हो जाए और W3 से हो जाए और लिखे हो जाए तो total number of ways यहां पर M plus N plus P and so on, इस तरह के हो जाएंगे, ओके बच्चों तो यह तो हम लोग principle mathematical formula लिख दिया गया, इसको एक उधारन से हम समझाते हैं आपको, जैसे आप इसको समझेंगे, कि आपको एक W जो काम है, यह W काम है आपको एक pain का नियमान करना है, एक pain बनाना है, pain बनाने के आपने pain बनाने के काम को तीन पार्ट में divide कर दिया, पहला पार्ट की pain का body बनेगा, body बनाने के हमारे पास पांच में बनाने के काम को हमने नाम दिया W2, और रिफिल बनाने के काम हमारे पास कितने तरीका से हो सकता है, मालने के वो है चार तरीका, चार तरह का रिफिल, लंबा रिफिल, मोटा रिफिल, पतला रिफिल, इस तरह से चार तरह का रिफिल बन सकता है, अब दिसरा W3 है पैकेजिंग, कि बाई, दोनों बन जाने के बाद पैकेजिंग करना हो कितने तरीका से होगा तो फी कमान हो में रिफिल बनेगा रिफिल बनेगा रिफिल दृ स्काइब काम वी बनाने काम पांच तरीका से होगा दूसरा काम जो डबलूटू है रिफिल बनाने काम वो चार तरीकाँ से होगा तीसरा काम है उसका जो पैकेजिंग का काम है वो तीर तरीका से होगा तो कोश्तर कुछा जागा कि भाई, इन हाउ मैंडी डिफेंट वेज किए टिरीका से एक पेइंग का नीमान हो सकता obtain की अलग अलग तरिका से आपका सकते हैं तो यहां पर तीनों पार्ट का होना जरूरी है उसका कोड़ी का बनना बहुत जरूरी आंड उसके बाद इसका नि्कल बनना जरूरी है एंड उसके बाद पैकेजिंग होना जरूरी है तब जाके काम डबलू कॉम्प्लीट होगा तो टोटल नंबर ओवेज यहां हो जाए एम इंटू एंटू पी अर्थाग पांच इंटू चाल बीस अब बीस इंटू थी साथ टोटल 60 डिफरेंट पेंस हमारे इसके से आब आई और का किस के हैं वाली डूप्लीट करने के लिए आप क्या है कि पहले दोस्ते पास गहे है डालो तो आप गहाना खाने और व उसके पास और पर आइन्ट है उप पांच ओन को कम्प्ल लिए 1 को घानए तो तो आपका भूख कम्प्लीट हो जाएगा तो पहले दोस्ते पास गये उसके पास पांच तरह का आइटम है उसके पाद आप दूसरे दोस्ते पास चार तरह का आइटम है और तीसरे दोस्ते पास तीन तरह का आइटम है और काम क्या आपका अपना भूख को मिटाना है हंगर क को कम्प्रिट करें तो रपको कम्परीड करने का तरीका कि कोई भी एक ही ऐट dużo आचेंप हने से और दूसरे यहां कोई भी एक आईटेम खाने से बर Sekta है अथो तीसरा दोस्त के पास कोई भी एक आइटम खाएंगी तो वहां भी आपका पेट भर सकता है तो आप पूछा जाए कि नमबर तरीका क्या हो जाएगा पहला दोस्त के पास है पांच दुसरा दोस्त के पास है तो पांच प्लस चार नौ प्लस तीन बारा कुल बारा करेंगे तो से आप अपने पीट को आपने भूख वहा दोश्त वहां मिटा सकते हैं याँ भोगST बीताने के पास पहला दोस्स के पास पांच तरीका का पांच मेथगर है दूसरे के पास पर से चारतार्का आइटम है छाए थिसे के पास ठीट चीन आइटो है तो प्रिंस्पर्तलो पनीशन लौं अजिर ग्यु उग जोगेजाए पूटल प्रिंसपल एडिशन प्रिंसपल में इसको समझना बहुत जरूरी है क्योंकि इस पर पूरा कर पूरा प्रमुटेशन और कॉमिनिशन का कंसेट इस पर आसिल थे तो लॉप मुल्टिप्लिकेशन में हमनों हमेसा याद रखेंगे कि एंड का जहां भी केस आगा फॉलो का किस चूह जहां भी आगा एक वर्क के बाद दोस्रा वर्क होगा दोस्रा तीसरा वर्क तूस्रा के बाहला कोंब्लिट हो जाया और दूस्रा बेससे काम कंप्लिट हो करेंगा उसमें M प्लस N प्लस P का यूज करेंगे ओके अब इन कांसेट पर सबसे पर हम लोग एक्सराइज 7.1 के कुछ कोसंस को बनाते हैं कोसे नमर वान को ही वह लेते हैं कोसे नमर वान हमारे पास डिजिट से 1 2 3 4 & 5 है टोटल नमबर ऑफ डिजिट हमारे पास अबलेबल है पांच और हमारा टार्गेट है कोसं दिया एक त्री डिजिट नमबर बनाना है अब दूसरा केस में है रिपिटेशन ऑफ डिजिट से नॉट अलाओ डिजिट को आप रिपिट नहीं कर सकते हैं तो वन वान हम लोग दोनों केस में लेखते हैं पहला है जो हम दो सकते हैं और 3 divisions का बनाना है? एक फरल को भी रख सकते हैं तो पंते हैं रख सकते हैं। युनिट प्लेस को कोई भी फाइब डिजिट से हम लोग है। और हंडेट प्लेस नुट फसाकर भांडेका हो सकताई पांच भी हो सकता है पांच बेद प्लेसों को अजों कितने तरीकरा पांच वे से टोटल नम्बर भेज क्या हो जाएगे, 5 x 5 x 5, मतों 125 टोटल नम्बर समलोग बन सकते हैं जिसमें रिपिटेशन अलाओ है, ओकी. इन 3-digit numbers, unit place या 10th place या 100th place can be filled by given 5 digits, यह 5 digits से in 5 ways each, परते एक किसमे, परते एक place को unit place हो या 10th place हो या 100th place हो, परते एक place को 5 digits के द्वारा हरे किसमे 5 तहीं का से भर सकते, तो by multiplication principle से, total number of numbers जो बनेंगे 3-digit numbers, is equal to 5 into 5 into 5, 125, 3-digit numbers बन सकते हैं, जिसमें repetition allowed है, दूसरा कैसा है कि repetition of digit is not allowed, एक digit जो जिसको आप इस्तेमाल करेंगे, उसको फिर दुबारा आप इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, तो ऐसे case में हम लोग, unit place में हम लोग, किसी को भी लेख सकते है तो 1 को, 2 को, 3 को, 4 को और 5 को किसी एको ले सकते हैं, अब जिस digit को आप इस्तेमाल करेंगे, जैसे 1 को इस्तेमाल किये, तो अभी इस place पर 1 को इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, 2, 3, 4 and 5, बस इसी किसी को नहीं कर सकते हैं, अगर माने हम यहां 2 को इस्तेमाल किये, तो यहां पर हम होगा हम की किC nato तो फिर HI h ع원 jima को लॉगा तो यहां सिंद्ध ऑ बन तो 7 compliance सी फार राइव सबняя मत शकते हैं लोग सी वाइव बज जाता है उन पौर मैंसे कोई एक में स्निमाल होगा उस्निमाल को छोड़कर बाकी जो आपका 100 प्लेस है वो बाकी बच्चे में थ्री डिजिट्स के द्वारा इन थ्री वेज में आप फिल अप कर सकते हैं तो यहां भी टोटल नंबर ऑफ थ्री डिजिट नंबर्स बाइ लॉप मुल्टिक्लिकेशन क्या हो जागा फाइब फाइब फोर इंटो थ्री फाइब फोर एंद थ्री बेजिसको फाल करेंगे उधारन देखे आपको दिखाया संधाने के लिए या और यह और यह 10 प्लेश को कोई भी फोर वें और हंडेट प्लेश को किसी भी बचे हुए थ्री डिजिट से तीन वें भर सकते हैं रिस्पेक्टिवली सो बाइब मुल्टिक्लिकेशन प्लेशन प्लेशन टोटल नंबर ऑफ थ्री डिजिट नंबर्स इस केसमें 60 हो जाएगे जब इसी में बच्चों देखिए कोस्टन को और कॉम्लिकेटेट बनाया जा सकता है इसमें पूछा जाए ऐसे कितने थी डिजिट नंबर होंगे जिसके यह तीनों डिलीट रिपिट किया गया हो तीनों डिलीट किया हो जैसे मतलब 1 1 1 है या 2 2 2 2 है या 3 3 3 है तो ऐसे 5 नंबर ह बनाइं में रिपिट दूर जाए जहां पर कि यह ती खिरी यह थी गरी बाद रिपिड किया गया है वैसे 5 नंबर हो है उसके बाद आको कुमोल में और ऐसे पूछा जया सकता है कि कितने नंबर आईसे हैं जिसमें डिलीट का रिपिटेशन हूआ है तो 60 नंबर ऐसे हैं ज जिसमें कि डिजिट का रिपिटेशन या तो दो बार हुआ है या तीन बार हुआ है कोशन में और ट्विस्ट लाना है तो पूछा जाएगा कि कितने नमबर से जिसमें डिजिट को तीन बार रिपिट किया गया है तो वैसे फेन नंबर निंव होसा मैं तो 1 1 1 रख गया रागए ब Rich say 5 और Plus Redmin Cancer ला गया तो पूछा गया कि कित्रें नंभर आज अधार इसे हैं जिसमें डिजिन बबार लिपट किया टो बार पिसे करने वालेवड ऑने ही इसमें अभि हम लोग पता कियी तो बच्चों आप देख सकते हैं कि कोसन में कैसे twist लाया जा सकता है कोसन में बहुत से possibility आए जिसको जेंज किया सकता है और कोसन कर बनाया जा सकता है हम यह तो इसी chapter 7.1 के कोसन नुमर 6 को देखते हैं कोसे नुमर 6 में हमारे पास total number of different color flags आसब करना है इसको फिर आप नीचे रखना है कुल सकते हैं टौब वाले फ्लेक्स पर सकते है कि families मैं दिखन के कि यह यह किए उसको फिर नीचे बॉटम में यूज़न ही करें उसको इस्तों ही तो तो नीशी वाले जो जो स्पेस है सिगनल में उसको फिलब करने के लिए आपके पास बच्चा वह जो फोर कलर फ्लैग है उसी में से किसी एक को इस्तेमाल करें कि अगहें कांँ हम दो पांटर्र बाट दी कि वो टॉप को फिलब करना है दूसरा काम को बांट दी कि रूटम मुले लेश्कों फिलब करना है लोट फिलब करने के हमारे पास पांच वे यह बॉत्म वाले फिलब करने का चुकी एक को जब आप इस्तेमाल कर लिए तो हम को signal बनाना है यूजिंग 2 फ्लेक्स को यूज़ करकर 1 बिलो यूज़ यूज़, यह के नीचे दूसरा रखना है. इन इस सिगनल पर तेक्ष, जो बन रहा है 2 फ्लेक्स का, अट टॉप पर हम लोग एनी 5 फ्लेक्स चैन भी उसकता है इन 5 वेज, कितने तरीका से होगा तो आप फाइव वेज में होगी एंड उसी परकार से एड़ बॉटम बॉटम में रिमेनिंग फॉर फ्लैक्स बच्वाइब फॉर फ्लैक्स को केंड वी यूज इन फॉर वेज चार तरीका सिस्टम आओ कर सकते हैं हमारे पास रूल है बाई हैं यहां दोनों काम कंबस तरीये काम करने से आपका काम कंप्लेट नहीं होगा है इसलिए एंड होने के वाज़े से लौक मुंदिकेशन लगे का फाइंट फॉर होगा आइए एक और पॉसर हम लुग देटे खोसर नंबर फाइब देए पोसर नंबर फाइब में है कि एक को आप तीन बार करते हैं अगर तीन बार को तोस करेंगे तो टोटल नंबर ऑफ और पैम इसको निकालना एक प्रक्वाइब टॉस करेंगे देन नमर अफ रहता है यह और प्रवाइन को तीन बार टोश करेंगे तो टोटल डॉम्बर पॉसिबल आपकोंस कितने हो जाएंगे अगें बैट प्रिंट एक काम को तीन बाग में पांठ यह काम आद जी देखा कि पहले बार शिक्का को उच्छाला गया कितना नमबर वेज हो गया चू दूसरा आदमी दे तीसरा आदमी इसरा काम बाड़ दी उसने तीसरे बार सिक्षगे कुछ हाला उसने आपकोंस किया कितने आपकोंस है तू हमारे काम कब कॉप्प्लिट होगा जब फर्स्ट एंड सेकंड एंड फर्ड तीनों आदमी काम को मिला जाए एक के बाद दूसरा दूसरा एक बाद तो फॉलो और यही आपको बस यहीं नहीं काना हमको आंसर यही तक है अब बच्चों के मन में आएगा कि यह कौन से आउटकम्स आएंगे उनका ना मैं बता दे रहा हूं इसके आप सकता नहीं अब बच्चों को बच्चों को सब्सक्राइब नृधर गें और ओनेंगे नहीं ओने में तो उनकी को आएगे और यहीं को भी वाई सब्सक्राइब जो भी आपको डॉट्स आ है मेरे कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूले और यदि यह वीडियो पसंद आये तो इसके लाइक और सबस्काइब करें आप बेल आइकन दवाना ना भूलेंगे क्योंकि आने वाले दिनों में इसी पर बेस्ट और भी इसे इंट्रेस्टिंग इं पुछने के मैथेमेटिक का कोई भी टॉपिक पड़ेंगे इसको आप देखें कि अपने आप डेली लाइप में बहुत से जगों पर आप अपने इस्तेमाल करेंगे ओके बच्चो थांक्यू सो मच बच्चो